Hello guys, welcome back again your channel. I am going to analysis of Bank Nifty for tomorrow trading. अगर if this video is knowledgeable for you then definitely please like this video and subscribe for my channel for latest informative video. तो मैं यहाँ पे bank nifty को एनालिसिस करूँगा 15 मिनट टाइम फ्रेम पे। तो चलिए Video को अब शुरुआत करते हैं। और यहाँ पे आप यहाँ पे देखेंगे कि आज मार्केट एक 100-200 पॉइंट की गैप डाउन ओपनिंग करता है इन द मॉर्निंग में। मॉर्निंग में फिर क्या किया कि यहाँ पे प्रीवियस डे पे सपोर्ट लेकर करके मार्केट एक अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू करने की कोशिश किया, लेकिन अपने प्रीवियस डे जहाँ पे मार्केट कल क्लोज हुआ था उसी के अकॉर्डिंग पे यहाँ पे मार्केट ने रेसिस्टेंस लेकर कर करके प्राइस फिर यहाँ से एक रिजेक्शन होता है और एक डाउनसाइड की मोमेंटम को कंटिन्यू करता है और जो प्रीवियस डे का लो था उसको भी यहाँ पे कहीं ना कहीं मार्केट ब्रेक कर करके एक नया डाउन साइड की मोमेंटम को कंटिन्यू करता है और एक फ्रेश लो बनाता है। फिर यहाँ पे आप देखेंगे, मैं यहाँ पे 15 मिनट टाइम फ्रेम पे एनालिसिस कर रहा हूँ और फिर यहाँ पे आप देखेंगे कि एक यहाँ पे सपोर्ट लेता है और 15 मिनट टाइम फ्रेम पे एक यहाँ पे आप देखेंगे कि बिग बुलिश मारूबोजू कैंडल यहाँ पे बनाता है और एक बुलिश इंगल्फिंग कैंडल भी बोल सकते हैं इसको। यहाँ पे बना कर कर करके मार्केट ने जैसे ही आज अपना एक प्राइस एक्शन जो पैटर्न्स बनाया था, यानी कि डब्लू पैटर्न्स भी इसको आप बोल सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे कि एक डब्लू पैटर्न्स क्रिएट किया है। तो डब्लू पैटर्न्स के बारे में मैं बताना चाहूँगा कि डब्लू पैटर्न्स एक बुलिश पैटर्न्स है। जब भी मार्केट में बनता है और वो अपने नेक लाइन को ब्रेक करता है तो एक अपसाइड की मोमेंटम माना जाता है किसी स्टॉक या किसी इंडेक्स में। तो यहाँ पे भी आप देखेंगे कि एक मार्केट ने एक डब्लू पैटर्न्स क्रिएट किया और अपनी इस नेक लाइन को डब्लू पैटर्न ब्रेक किया, तो एक शार्प आप देख सकते हैं कि एक भी यहाँ पे आपको निगेटिव कैंडल देखने के लिए नहीं मिलेगा। शार्प अपसाइड मोमेंटम हुआ और अपने आज का जो हाई बनाया था उसको भी ब्रेक कर करके कहीं ना कहीं मार्केट एक फ्रेश हाई बना कर करके 33,206 पे मार्केट क्लोज किया। अब हमारे पास कल क्या सिनेरियो हो सकते हैं bank nifty में, हम लोग यहाँ पे उसके बारे में एनालिसिस करेंगे, उसके बारे में हम लोग समझेंगे कि मार्केट आप देखेंगे कि प्रीवियस डे यानी कि पिछले दिन जो गैप अप ओपन दिया था प्रीवियस डे के प्रीवियस डे, वहीं पे कहीं ना कहीं आकर करके मार्केट ने यहाँ पे क्लोजिंग दिया है। तो ये आपको कल एक रेसिस्टेंस की तरह भी यूज हो सकता है 33,280। ये हमारा लेवल कल होगा अपसाइड के लिए। अगर कल इस लेवल को bank nifty ब्रेक करता है और ब्रेक करने के बाद इसके ऊपर प्राइस सस्टेन होता है, तब हम लोग यहाँ पे bank nifty में एक बाइंग पोजीशन बना सकते हैं सडनली जब इसको ब्रेक करेगा 33,280 के, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक रेसिस्टेंस की तरह भी मार्केट कल रिएक्ट कर सकता है। अगर कल यहीं से मार्केट एक गैप डाउन ओपनिंग देता है तो हम लोग वेट करेंगे एक प्राइस एक्शन के लिए। अगर सपोज that market 200, 300 या 500 के नीचे अगर गैप डाउन ओपनिंग देता है, अब प्राइस को फिर एक हम लोग अपसाइड की मोमेंटम के लिए वेट करेंगे और फिर वहाँ से कहीं एक प्राइस एक्शन बनाएगा इस टाइप के, तो इसके हाई पे और इसके लो पे हम लोग ब्रेक होते ही पोजीशन बनाएंगे। अगर कल अगर हेवी गैप डाउन ओपनिंग होता है और इस लेवल को ब्रेक करता है 32,205 को, तो हम लोग सडनली इसमें एक सेलिंग पोजीशन बना सकते हैं, क्योंकि ये इसका एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट लेवल भी है bank nifty का। अगर Video अच्छा लगा तो Video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।